Mango flavour falooda mix बनाने के लिए देखिए हमने यहाँ पे जो फालूदा का मिक्सचर लिया है, उसमें वर्मीसेल है, बासिल सीड्स है और Mango flavour है और आइस शुगर भी है। पूरा का पूरा मिक्सचर है। ये बाज़ार में आसानी से मिल जाती है। देखिए इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने फुल क्रीम मिल्क यहाँ पे एक लीटर लिया है और उसे अच्छे से हम बॉईल कर लेंगे। अगर आप फुल क्रीम मिल्क लेंगे तो ये टेस्ट में बहुत अच्छा रहेगा। फुल क्रीम मिल्क में ये अच्छा बनेगा। देखिए अच्छे से हमें मिक्स करना है। इसे पहले दूध को हमें अच्छे से उबालना है। दूध को अच्छे से हमने उबाल लिया है। दस मिनट के लिए हमने अच्छे से उबाल लिया है हाई फ्लेम पे। फिर उबालने के बाद देखिए हमारा जो ये मिक्सचर है वो हम ऐड करेंगे। ये Mango flavour का है। पूरा का पूरा मिक्सचर हमने डाल दिया है और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे दूध के साथ। और मिक्स करने के बाद पंद्रह से बीस मिनट तक हमें इसे उबालना है। अगर अच्छे से हम उबालेंगे तो ये दूध जो है और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और बहुत टेस्टी बनेगा। देखिए बीच बीच में हमें इसे अच्छे से चलाना है ताकि ये नीचे से बैठ ना जाए। हम एक बार मिक्स कर दिया है अच्छे से, अब हम इसे उबाल लेंगे। देखिए दूध जो है थोड़ा थोड़ा हमारा गाढ़ा होने लगा है। हमें पंद्रह से बीस मिनट तक इसे उबालना है अच्छे से। बीच बीच में हम चला लेंगे चम्मच की मदद से। देखिए दूध जो है गाढ़ा हो गया है, फिर हम इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे और थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसे सर्व करेंगे। हम दो घंटे के लिए फ्रिज में डाल दिया था, लेकिन डीप फ्रिज में नहीं, फ्रिज में डाल के ठंडा कर लिया था। अब हम चार ग्लास लिए हैं यहाँ पे। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। देखिए मिक्सचर जो है बहुत ही गाढ़ा हो गया है। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। आप आसानी से इसे घर पर कभी भी बना सकते हैं। अब हम चारों जो ग्लास है उसमें हम बराबर करके डालेंगे। गर्मी के मौसम में भी आप इसे बनाकर पी सकती हैं और मेहमान को भी पिला सकती हैं। ये बहुत ही क्विक इजी रेसिपी है। आप कभी भी बनाइए, शाम के टाइम पे, दोपहर के टाइम पे या कभी भी बनाइए इसे घर पे। देखिए चारों ग्लास पे हम बराबर करके ही डालेंगे।
चारों ग्लास में हम डाल दिया है। अब हम ऊपर से थोड़ा और भी ज़्यादा इसे टेस्टी बनाने के लिए ice cream डालेंगे। ये Mango flavour का है, इसीलिए हमने वनीला फ्लेवर का ही ice cream डाला है ऊपर में। देखिए, चारों ग्लास पे हम बराबर करके डालेंगे और फिर हम ऊपर में थोड़ा dry fruits गार्निशिंग के लिए डाल दिया है। आपको भी कहीं भी, कभी भी इसे बनाकर देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ पे हमने आमंड, काजू, किशमिश छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है और गार्निशिंग के लिए ऊपर रख दिया है। हम दोनों ग्लास सर्व करेंगे। आपको दिखाते हैं ये बहुत ही इजी है। और फिर ऊपर से और भी सुंदर लगने के लिए हमने Hershey's का जो सिरप है स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का, वो हमने डाला है। देखिए, अगर ऐसा करके आप डालेंगे तो ये बाज़ार जैसा भी लगेगा और खाने में बहुत टेस्टी भी लगेगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये इजीली बन जाता है। ये जो हमारा Falooda मिक्सचर है वो बनकर रेडी हो गया है।
अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना और पास में रखे बेल आइकन को भी दबा देना ताकि हर अपलोड के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।